हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Study Sirji यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में लेटेस्ट अपडेट लेके आया हूँ यूजीसी को लेकर के। जैसा कि अभी अभी गाइडलाइन जारी हुई नोटिस को लेकर के, आपको बता दें यूजीसी की तरफ से जारी हुई नोटिस सभी विश्वविद्यालयों को लेकर के लेटेस्ट अपडेट क्या है तो मैं इस वीडियो में आपसे बताने वाला हूँ। और पूरी तरीके से ये वीडियो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं और जो first year, second year, third year, क्योंकि सबके लिए ये नोटिस जारी हुई, सारे विश्वविद्यालय के लिए ये नोटिस जारी हुई है। इसमें कैसे एग्ज़ाम कराया जाएगा उसके भी जो है नोटिस में है, और कितनी यूनिवर्सिटियां हैं जो पूरी तरीके से एग्ज़ाम को लेकर के रेडी हैं, कितनी नहीं है, तो सारी अपडेट मैं इस वीडियो में देने वाला हूं आपके लिए। ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है गाइस। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए, जिससे कि मेरे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो देरी करते हुए ना सीधे सीधे हम आपको नोटिस की तरफ लेके चलते हैं, आखिरकार इस नोटिस में क्या है। तो लेटेस्ट अपडेट्स आज की जो आ रही है आपको सीधे सीधे उसकी तरफ लेके चलते हैं। गाइस यहाँ से आप वीडियो देख पा रहे होंगे, सीधे सीधे लिखा हुआ विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, बहादुर शाह जफर मार्ग, नई दिल्ली। प्रेस विज्ञप्ति में कल की डेट में लगभग लगभग लेट नाइट में ये जारी हुआ था नोटिस। तो गाइस यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि विश्वविद्यालयों के लिए टर्मिनल सेमेस्टर, सेमेस्टरों, अंतिम वर्ष की परीक्षाएं, परीक्षाएं परीक्षाएं शिक्षा प्रणाली और विद्यार्थियों के ज्ञान अर्जन कौशल और अन्य दक्षताओं के आकलन का एक अभिन्न अंग होता है। बट इसमें आपको बता दें कि यूजीसी जो पूरी तरीके से रिलीज़ की है नोटिस, इसमें सभी विद्यार्थियों की गुणवत्ता को लेकर के बात की है और एग्ज़ाम को कैसे कराया जाए उसको लेकर के इन्होंने बात किया है। तो आपको बता दें परीक्षाओं का दक्षताओं के लिए दक्षताओं के आकलन का एक अभिन्न अंग है। परीक्षाओं में प्रदर्शन योग्यता, आजीवन विश्वसनीयता, प्रवेश, छात्रवृत्ति, अवार्ड, प्लेसमेंट और बेहतर भविष्य की संभावनाओं के लिए व्यापक वैश्विक स्वीकार्यता में योगदान होता देता है। तो आपको बता दें गाइज, इसमें इन्होंने और बताया कि जो अदर कंट्रियां हैं जो पूरी तरीके से एग्ज़ाम को लेकर के सीरियस हैं, तो उसमें America, Britain, Canada, Germany, Australia, Singapore, Hong Kong और अन्य देशों सहित विश्व भर में बड़ी संख्या में सर्वोत्तम विश्वविद्यालयों ने परीक्षाएं संचालित की हैं या संचालित कर रहे हैं, जिसमें से जिसमें वे विभिन्न विकल्प जैसे ऑनलाइन, ऑफलाइन, मिश्रित या परीक्षाओं के अन्य वैकल्पिक रूप अपना रहे हैं। तो उसमें वो अपने तरीके से जो सूटेबल समझ रहे हैं, अगर ऑफलाइन उनके यहाँ ज़्यादा जो है तादाद में कैंडिडेट रेडी हैं तो ऑफलाइन करवा रहे हैं, अगर ऑनलाइन की तरह ऑनलाइन अगर सिस्टम उनके पास अवेलेबल है तो ऑनलाइन करा रहे हैं, या फिर बोथ बोथ दोनों मिश्र करके जो कुछ अगर ऑनलाइन देना चाहते हैं तो ऑनलाइन दे, कुछ ऑफलाइन तो ऑफलाइन। तो इस तरीके से ये कंट्रियां पूरी तरीके से रेडी हैं। और आप सभी को पता है कि ये कंट्रियां पूरी तरीके से डेवलप्ड कंट्रियां हैं, जितनी भी कंट्रियां यहाँ दी गई हैं। ऐसे में देखना है कि यूजीसी इन कंट्रियों के हूबहू अपने संरचनात्मक जो भी इकाई को बनाई है उस पर चलेगी, या फिर पूरी तरीके से भारत की बौद्धिक क्षमता को देखते हुए उस पर विचार करके फिर से पुनर्विचार कर सकती है। फिलहाल आपको बता दें विद्यार्थियों के विश्व स्तरीय शैक्षणिक और कैरियर की प्रगति से संबंधित बेहतर हितों की रक्षा के लिए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने 29 अप्रैल 2020 को परीक्षाएं परीक्षाओं और शैक्षणिक कैलेंडर के बारे में दिशा निर्देश जारी किए, जिसमें उल्लेख किया गया कि टर्मिनल सेमेस्टरों अंतिम वर्ष की परीक्षाएं 1 से 15 जुलाई 2020 के बीच कराई जाएंगी। बट इसके बीच में आपको बता दें कि इसी बीच में थर्टी फर्स्ट तक जो है आपका थर्टी फर्स्ट जुलाई तक लॉकडाउन हो गया और लॉकडाउन बढ़ने की वजह से ये ऑन the spot जो है मीटिंग बुलाई गई 6 जुलाई को और इसमें फाइनल ईयर की परीक्षाओं को लेकर के इन्होंने सितंबर में घोषित कर दी डेट। अब ऐसे में देखना है कि कोविड नाइन्टीन का जो कहर बढ़ता चला जा रहा है उसमें क्या यूजीसी फिर से अपनी बात पे पुनर्विचार करेगी या सितंबर में पूरी तरीके से एग्जाम फाइनल ईयर के स्टूडेंट को कराएगी। तो आपको बता दें, बढ़ती हुई कोविड नाइन्टीन महामारी की स्थिति को देखते हुए जुलाई 2020 के महीने में परीक्षाओं का संचालन करना ठीक कठिन था, इसलिए गृह मंत्रालय, मानव संसाधन विकास मंत्री और विशेषज्ञ समिति की रिपोर्ट के निर्देशों के अनुसार यूजीसी ने परीक्षाओं और शैक्षणिक कैलेंडर के बारे में 6 जुलाई को फिर से उस पर संशोधित किया और नए तरीके से एक गाइडलाइन जारी की, जिसको लेकर के दिसंबर में सितंबर में एग्जाम कराने की बात कही गई। तो आपको यहाँ पे बता दें, गृह मंत्रालय, मानव संसाधन विकास मंत्री और यूजीसी के जो चेयरमैन हैं रजनीश सेन जी, इन तीनों जन की पूरी तरीके से भागीदारिता थी और इस 6 जुलाई की नोटिस को जारी करने में फ़िलहाल ज़रूरी भी है, क्योंकि जब तक गृह मंत्रालय किसी बात को लेकर के नोटिस अप्रूवल नहीं देगा तब तक आप कोई भी देश में काम ऐसा नहीं कर सकते जो छात्रों के लिए या भारत की जनता के अगेंस्ट हो। फिलहाल आपको बता दें, उसके अनुसार विश्वविद्यालयों की को कोविड नाइन्टीन महामारी से संबंधित निर्धारित प्रोटोकॉल दिशा निर्देशों का पालन करते हुए टर्मिनल सेमेस्टर अंतिम वर्ष की परीक्षाएं ऑफलाइन पेन पेन एवं पेपर या ऑनलाइन मिश्रित बोथ are online offline आपको बता दें पद्धति से सितंबर 2020 के अंत तक पूरा करने के लिए योजना की तैयारी करनी थी। आपको बता दें कि दिशा निर्देशों में भी यह भी उल्लेख किया गया है कि यदि विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित परीक्षा में टर्मिनल सेमेस्टर अंतिम वर्ष का कोई भी विद्यार्थी उपस्थित होने में असमर्थ रहता है, चाहे जो भी कारण रहा हो, तो उसे ऐसे पाठ्यक्रम या प्रश्न पत्रों के लिए फिर से या विशेष परीक्षाओं में बैठने का अवसर दिया जाएगा। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन है आपके पास, एक या तो आप ऑनलाइन आइए या फिर आप ऑफलाइन आइए या फिर दोनों माध्यम से आइए, या अगर आ नहीं सकते बिल्कुल तो आपको एक बार फिर से विशेष अवसर दिया जाएगा कि आप अपनी परीक्षा दे सकते हैं। फिलहाल ऐसे में देखना है कि कितने स्टूडेंट ऑनलाइन एग्ज़ाम में बैठते हैं, कितने ऑफलाइन में और कितने एग्ज़ाम को छोड़ते हैं जो बाद में अपने लाइफ को या फिर बाद में अपनी डिग्री पर विचार करेंगे। तो ऐसे में देखना है आने वाले समय में कैसे यूजीसी या कैसे विश्वविद्यालय अपने यहाँ परीक्षाएं कराते हैं और उसमें कितने अभ्यर्थी या कितने स्टूडेंट शामिल हो पाते हैं, ये आने वाला समय ही बताएगा। फिलहाल जो विश्वविद्यालय जब भी संभव हो संचालित की जा सकती है, जो विश्वविद्यालय जब अपने इस परिस्थिति को देख करके, सही सिचुएशन को देख करके अपने हिसाब से छूटे हुए अभ्यर्थी, छूटे हुए छात्रों का फिर से एग्ज़ाम करा सकती है। फिलहाल ताकि भी ताकि विद्यार्थी को कोई भी असुविधा, नुकसान न हो, यूजीसी ने अपने 8 जुलाई 2020 के पत्र द्वारा मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा सुझाए गए अनुसार मानक संचालन प्रक्रिया एसओपी को संप्रेषित भी किया था। तो आपको बता दें एसओपी में जो गाइडलाइन जारी की गई थी उसमें आप जब जाएंगे एग्ज़ाम सेंटर पे तो अपने साथ मास्क, सैनिटाइज़र और ग्लव्स लगा के जाएंगे। फिलहाल जिसको सर्दी जुकाम रहेगा उसको एक अलग से कमरे में रखा जाएगा और उसमें कई तरीके की गाइडलाइन जारी की गई थी विश्वविद्यालय को लेकर के। फिलहाल हाल ही में विश्वविद्यालय को परीक्षा के संचालन की स्थिति से अवगत कराने के लिए के लिए आग्रह किया गया था, किया गया था। 945 विश्वविद्यालय, जी गाइस 945 विश्वविद्यालयों यूजीसी द्वारा 1/6/2020 तक बनाई गई सूची के अनुसार में से 755 विश्वविद्यालयों ने अपनी रिपोर्ट दे दी थी। फिलहाल 120 सम विश्वविद्यालय, जिसमें से 274 निजी विश्वविद्यालय, 40 केंद्रीय विश्वविद्यालय और 321 राज्य विश्वविद्यालय से सूचना प्राप्त हुई थी। ऐसे में अब देखना है कि ये सभी विश्वविद्यालय पूरी तरीके से यूजीसी की बताई गई गाइडलाइन को कितने हद तक फॉलो कर पाते हैं। शेष विश्वविद्यालयों से सूचना प्राप्त की जा रही है कि क्या वो रेडी होंगे या नहीं, वो तैयारी या वो एग्ज़ाम कराएंगे कि नहीं। तो आपको बता दें 755 विश्वविद्यालय में से 560 विश्वविद्यालय ने परीक्षा संचालित संचालित की है या संचालित करने की योजना बना रहे हैं, जिसका विवरण निम्नानुसार है। यहाँ पे आपको बता दें एक सौ चौरानवे विश्वविद्यालय पहले ही परीक्षाएं ऑनलाइन ऑफलाइन आयोजित कर चुके हैं। जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया कि कुछ स्टेट ऐसे थे जो पूरी तरीके से ग्रीन स्टेट थे, अर्थात वहाँ पे एक भी कोविड नाइन्टीन के पेशेंट नहीं थे। इस वजह से वो लॉकडाउन की परिस्थिति को देखते हुए अपने यहाँ सभी विद्यार्थियों का एग्ज़ाम करवा ले गए। फिलहाल तीन सौ छाछठ विश्वविद्यालय अगस्त सितंबर में परीक्षाएं ऑनलाइन, ऑफलाइन या मिश्रित मोड में कराने के लिए तैयारी बना रहे हैं। आपको बता दें इसके अतिरिक्त 27 निजी निजी विश्वविद्यालय जो 2019-20 के दौरान आज तक स्थापित किए गए थे, उनका पहले बैच अभी तक उनका पहला बैच अभी तक अंतिम वर्ष या अंतिम परीक्षा के लिए पात्र नहीं होगा। फिलहाल आपको बता दें जो उन्नीस उन्नीस बीस में जो विश्वविद्यालय, निजी विश्वविद्यालय 27 यहाँ पे ओपन हुए थे न्यू तरीके से, गाइज इन विश्वविद्यालयों की जो अंतिम वर्ष की पात्रता है वो पूरी तरीके से मान्य नहीं की जाएगी। तो यहाँ पे आपको बता दें कि अंतिम परीक्षा के लिए पात्र नहीं है फिलहाल ऐसे छात्रों के क्या साथ क्या करेगी यूजीसी, अब यूजीसी ही डिसाइड करेगी। क्यों? क्योंकि इनके अभी ओपन हुए हैं तो फाइनल ईयर की स्टूडेंट या फाइनल ईयर की सेमेस्टर की परीक्षाओं के लिए एलिजिबल नहीं है। ऐसे में इनकी पात्रता रद्द की जाएगी या यहाँ की स्टूडेंट को पूरी तरीके से एग्जाम के लिए वैलिड कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की तरफ से ये नोटिस जारी हुई है, जैसा कि कल की डेट में लेट नाइट जो है जारी हुई थी। और मैं इस वीडियो में या जो भी बातें किया, मैं ऑलरेडी इसके लेटेस्ट अपडेट को लेकर के एक वीडियो अब तक बना चुका था। फिलहाल ये नोटिस बताना आपके लिए बेहद ज़रूरी था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपके लिए जो भी क्राइटेरिया थी, जो भी गाइडलाइन थी विश्वविद्यालय को लेकर के, वो सारी गाइडलाइन यहाँ पे मैं बताया। और उम्मीद करते हैं कि ये जो यहाँ पे 500, ठीक है, ये आपके पाँच सौ सात सौ पचपन विश्वविद्यालय में से तीन सौ छाछठ विश्वविद्यालय जो एग्ज़ाम कराने जा रहे हैं, अब ऐसे में देखना है कि वो कितने हद तक कारगर साबित हो पाते हैं सितंबर में अपने यहाँ छात्रों को लेकर के एग्ज़ाम, या फिर यूजीसी से फिर से वो गुहार लगाएंगे, अब आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल गाइज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में नए नोटिस नए यूजीसी के गाइडलाइन के साथ। फिलहाल अभी तक यूजीसी अपने फाइनल, जैसा कि कल की डेट में अपने ये नोटिस जारी कर दी है कि सभी छात्रों को पूरी तरीके से एग्ज़ाम में बैठना है, उसके बाद ही इनको डिग्री देंगे। तो जैसा कि तुगलकी फरमान था इनका, एग्ज़ाम दो डिग्री लो, उस पर पूरी तरीके से अब चलने चालू कर दिए हैं। अब कितना दूर तक चलते हैं आने वाला समय बताएगा। तो थैंक यू गाइस लास्ट तक वीडियो देखने के लिए। चलते चलते एक बार फिर से आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, जिससे कि मेरे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगर आप पहले से जुड़े हुए हैं तो आप सबका तहे दिल से शुक्रिया, थैंक यू। मिलते हैं नए वीडियो में नए नोटिस नए गाइडलाइन के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।